Nagpur के गिट्टी खदान इलाके में घटित दुर्घटना में एक बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक एक तेज रफ्तार स्कॉर्पियो गाड़ी बेकाबू होकर एक घर में जा घुसी और उसी दौरान घर में मौजूद दस साल का बच्चा जॉर्डन फिलिप जोसेफ इसकी चपेट में आ गया। दुर्घटना के बाद बच्चे को मेयो हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई।
करीब करीब साढ़े चार से पाँच बजे के दरमियान की घटना है। गिट्टी खदान आई बी एम रोड पे सेमिनरी टी वी टावर चौक से एक बेकाबू होकर स्कॉर्पियो गाड़ी आई, जिसमें कुछ धर्मगुरु भंते जी बैठे थे और कुछ उसमें नागरिक भी थे। वो बेकाबू स्कॉर्पियो गाड़ी ऊपर से आई, शायद उसके ब्रेक फेल हुए। अब ब्रेक फेल होने के बाद में यहाँ पे एक हमारे एंथोनी जी का मकान था, वो मकान में जाके वो बेकाबू गाड़ी जो थी जा घुसी। बहुत ज़ोर के धमाका हुआ। मैं खुद, मेरी बाजू में किराने की शॉप पर मेरा घर है, सभी लोग बस्ती के दौड़ कर आए यहाँ पे। और दौड़ कर आने के बाद में आके देखा तो जो मकान जो था पूरे तरीके से गिर चुका था। हमने सभी लोगों ने मिलकर मलबा हटाया। यहाँ से मलबा हटाया तो एक मासूम सा छोटा बच्चा आठ साल का, जिसका नाम जोसेफ एंथोनी है, वो बच्चा उसमें दबा हुआ था। हमने उसको निकाला और निकालने के बाद में उसको मेवा हॉस्पिटल में एडमिट कराया। लेकिन अभी अभी हमको बहुत दुखद जानकारी मिली कि वो बच्चे का निधन हो गया, उसकी डेथ हो गई करके। और आए दिन आई बी एम रोड गिट्टी खदान पे दुर्घटनाएं होते रहती है। इसके पहले मेरे खुद के घर पे ट्रक घुसा था, मैं खुद उसका साक्षीदार हूँ, जिसमें मैं मेरी खुद जान बची थी और मेरे परिवार की जान बची थी। आज एन एम सी और ममता प्रशासन से, पुलिस प्रशासन से हमारी मांग है कि ऊपर जो हेवी व्हीकल के लिए जो हेवी व्हीकल के लिए जो खंबे गड़ाए गए हैं, वहाँ पे एक और खंबा लगाकर फोर व्हीलर गाड़ी को हमेशा के लिए यहाँ से एंट्री बंद कर दी जाए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसा ना हो और किसी की जान जाए या किसी के घर में और एक्सीडेंट हो और ब्रेक फेल की गाड़ी घुसे और कोई एंथोनी, कोई और बच्चा जिसका जिसके साथ में ऐसी घटना ना हो। हम चाहते हैं कि एक और हेवी व्हीकल वहाँ पे लोहे की बार गड़ाया जाए और वहाँ से फोर व्हीलर हेवी व्हीकल के लिए आवाजाही बंद होनी चाहिए। और हमारी कलेक्टर साहब से और प्रशासन से मांग है, यहाँ पे स्थानिक आमदार विकास ठाकरे जी भी आए थे और दूसरे भी जनप्रतिनिधि यहाँ पे मौजूद है। हमारी स्थानिक प्रशासन से और कलेक्टर साहब से मांग है कि बच्चा जो है वो गरीब परिवार से था, उनको कम से कम दस लाख रुपए का मुआवजा मिलना चाहिए। और उन लोगों के घर के अंदर जितनी भी तबाही हुई है, कुछ उनके अलमारी में कैश रखा हुआ था पैसा, वो भी पैसा भी दिखाई नहीं दिया है। खाने पीने का जो सामान था, टी वी थी, जो भी उनके घर में सामान था, सोफा था, पलंग था, पूरा टूट चुका है, नाले के अंदर गिर चुका है। गरीब परिवार से लोग थे, इनको प्रशासन ने, सरकार ने मदद करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसे हमारी मांग है, सभी मेरी और स्थानीय गिट्टी खदान के सभी लोगों की मांग है।
ये भीषण हादसा आज शाम करीब पाँच बजे गिट्टी खदान इलाके के आई बी एम रोड पर घटित हुआ। हादसे के बाद घटनास्थल पर लोगों की भीड़ जमा हो गई और गुस्साए लोगों ने स्कॉर्पियो में सवार लोगों की पिटाई कर दी। दुर्घटना की खबर मिलने के बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और स्कॉर्पियो में मौजूद दो लोगों को हिरासत में लिया।
हा टी व्ही टावर चौकाकडून काटोल रोडकडे एक स्कॉर्पिओ येत होती. ती स्कॉर्पिओ तिथं I B M रोडला एका घरावर घरामध्ये घुसली. त्याच्यामुळे एक लहान दहा वर्षाचा मुलगा होता, तो जखमी झाला. त्यांना तात्काळ मेयोला हॉस्पिटलला हलवण्यात आलं आणि जे स्कॉर्पिओमध्ये काही लोकं होते ते पण जखमी आहेत, त्यांनाही हॉस्पिटलला हलवण्यात आलेलं आहे. आता जी घटनास्थळाची जी गाडी होती ती काढून पोलीस स्टेशनला नेली. ठिकाणी आता गर्दी कमी करण्यात आलेली आहे, कारवाई चालू आहे.
इस दुर्घटना के बाद इलाके में तनाव की स्थिति बनी हुई है। बताया जा रहा है कि गिट्टी खदान के आई बी एम रोड पर इसके पहले भी इस तरह के कई हादसे हो चुके हैं। इलाके के नागरिकों ने इस बारे में कई बार प्रशासन से शिकायतें भी की हैं, लेकिन बावजूद इसके दुर्घटनाओं को रोकने के लिए कोई इंतजाम नहीं किए गए।
तो ये रोड पे कई बार ऐसे हादसे हो चुके हैं। अभी हादसा होता फिर लोग जैसे के वैसे हो जाते हैं। अभी यहाँ आमदार साहब भी आए थे, आज प्रशासन के लोग हैं। ये होने के बाद आज एक बच्चा मरा, इसके पहले दो साल पहले दो लोग और मरे थे। तो ये बार बार किसी के बच्चे की जान जाना नहीं चाहिए। और गरीब लोग हैं बेचारे, उनके पास खाने पीने का ठिकाना नहीं है, तो उनको प्रशासन से ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिले और ऐसा दोबारा हादसा ना हो, ऐसा हमारी प्रशासन से मांग है। या तो ये रोड को चौड़ा किया जाए या तो फोर व्हीलर के लिए हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए, क्यों इसका एक पर्यायी व्यवस्था है। क्योंकि एक गरीब बस्ती है, यहाँ पे रोड छोटा अतिक्रमण है तो लोग यानी यहाँ पे आना जाना करते हैं। तो ऐसा आज उनका बच्चा मरा, कल किसी और बच्चा, किसी का बच्चा ना मरे, इसको ध्यान में रखते हुए प्रशासन ने कड़े से कड़े कदम उठाना चाहिए। और जो ये बहुत बड़ा चढ़ाव है, इसका कोई ना कोई तुरंत व्यवस्था करनी चाहिए।